नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti IAS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, 18वीं लोकसभा को ध्यान में रखते हुए हम लोग Chunavi Dangal के इस कार्यक्रम में विभिन्न मुद्दों पर बात करते आए हैं। आज का जो लेक्चर है वो आप लोग के डिमांड पे ही है। आप लोगों में से कई लोगों का मैसेज आया था कि सर एग्जिट पोल की बड़ी चर्चा चल रही है और हाल ही में राहुल गांधी जी जो इंडिया अलायंस गठबंधन के नेता हैं, उनका ये आरोप रहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने आरोप लगाया और सीधे तौर पे भारत के प्रधानमंत्री पर आरोप लगा है, गृह मंत्री अमित शाह पर आरोप लगा है, गृह मंत्री निर्मला सीतारमन जी पर आरोप लगा है कि इन्होंने शेयर मार्केट को लेकर के गलत जानकारी लोगों तक पहुंचाई है और एग्जिट पोल करने वाली एजेंसी पर भी ये आरोप लगाया गया। तो आप लोग इसी को ध्यान में रखते हुए इस चीज को समझना चाह रहे थे कि सर ये चीजें एग्जैक्ट समझ में नहीं आ रहा है कि एग्जिट पोल तो ठीक था, वो तो राजनीतिक बातें हो गई, ये शेयर मार्केट की बातें, ये तो इकोनॉमी की बातें हो गई, ये दोनों मिल कैसे गया और फिर ये प्रधानमंत्री का नाम इसमें कैसे शामिल आ रहा है, एग्जिट पोल वाली कंपनी कहां से यहां पर फंसती हुई नजर आ रही है, राहुल गांधी इस चीज को क्यों आरोप लगा रहे हैं, ये सब चीजें आप लोग एकदम, मैं समझ गया था जैसे ही आप में से कई लोगों का मैसेज हमारे पास आया, मैं समझ गया कि आप लोग जम के कंफ्यूज हो रहे हैं इन चीजों को। चलिए, जैसा कि हम करते आए हैं, आसान भाषा में आपको मुद्दा समझाते आए हैं, सुलझाते आए हैं आपके प्रश्नों को, इस बार भी हम यही करने वाले हैं। देखिए, भारतीय राजनीति में वाकई ये पहली बार हो रहा है और पहली बार हम सबों ने देखा कि जो लोग इकोनॉमी के एक्सपर्ट हैं, जो लोग शेयर मार्केट, मार्केट के एक्सपर्ट हैं, वो राजनीतिक चीजों में दिलचस्पी ले रहे थे कि सरकार किसकी आ रही है, सरकार किसकी जा रही है, कौन पूर्ण बहुमत में आ रहा है, कितना सीट आ रहा है, 400 पार जा रहा है कि नहीं, क्या गठबंधन की सरकार बन जाएगी। मतलब जो लोग मार्केट में काम करने वाले हैं, शेयर मार्केट में काम करने वाले हैं, वो शेयर मार्केट छोड़ करके और पॉलिटिक्स में ध्यान लगाए हुए थे। और जो लोग पॉलिटिक्स में काम करने वाले हैं, जिनका काम था रैली करना, भाषण देना, सरकार बनाना, वो उधर का काम छोड़ करके आप कह सकते हैं शेयर मार्केट की बातें करते रहे। और ये खुले मंच से ये सब हुआ। जो लोग मार्केट के हैं उन्होंने भी खुले मन से, आप सोशल मीडिया देख लीजिए, इंस्टाग्राम के रील्स देखिए, आप, आप भरे पड़े देखेंगे ऐसे यूट्यूब चैनल जहां पर जो इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर मार्केट के दिग्गज हैं, वो आपको जानकारी देते नजर आएंगे और पॉलिटिकल जानकारी देते नजर आएंगे। और प्राइम मिनिस्टर खुद अपनी स्पीच में मंचों से शेयर मार्केट को लेकर के उन्होंने कहा कि अगर खरीदना है, इन्वेस्ट करना है तो सही समय है, कर लीजिए, क्योंकि एग्जिट पोल आने के बाद आप परचेज नहीं कर पाएंगे, आप बाय नहीं कर पाएंगे, मार्केट इतना ऊंचा चला जाएगा, सेंसेक्स इतना हाई हो जाएगा। अमित शाह जी ने खुद ये बातें कहा और मजे की बात है कि ये दोनों आदमी एक ही चैनल को इंटरव्यू देते हुए ये बातें कहते हैं। और जब एग्जिट पोल आता है उसके बाद एग्जिट पोल जो है वह कुछ और दिखाता है, मार्केट कुछ और जाता है, निवेशक का काफी पैसा इसमें बर्बाद होता है, काफी उथल-पुथल का माहौल चलता है। इसको लेकर के हम विस्तार से बात करने वाले हैं।
देखिए, भारतीय राजनीति के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब शेयर बाजार राजनीतिक रूप से इतना बड़ा मुद्दा बन गया, चुनावी मुद्दा बना। शेयर बाजार में हुई गिरावट की जांच की मांग करते हुए राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव के नतीजों से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह द्वारा भारतीय निवेशकों को दी गई सलाह पर सवाल उठा दिया है कि आखिर इन्होंने सलाह क्यों दिया। इसके अलावा इन्होंने इस मुद्दे की जांच की मांग कर दी है और कहा है कि संयुक्त संसदीय समिति के पास ये मुद्दा जाना चाहिए, इसका जांच होना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर से, अमित शाह जी से, फाइनेंस मिनिस्टर से ये पूछा जाना चाहिए और एग्जिट पोल कर, करने वाली जो एजेंसियां हैं, जो मीडिया चैनल है, उनसे भी बिठा करके पूछिए कि उनके पास किस तरह से ये जानकारी आई थी, किस तरह से वो मार्केट को क्या मैनिपुलेट करने की कोशिश तो नहीं किए। और फॉरेन इन्वेस्टर को लेकर के यहाँ पर यह भी चर्चा किया गया कि क्या फॉरेन इन्वेस्टर से भी तो साठगांठ नहीं है, भारतीय बाजार में वो खूब पैसा लगाए और फिर जो है वो पैसा लेकर के भाग गया। आपने एफडीआई वगैरह के बारे में तो अर्थव्यवस्था में सुना ही होगा, तो हम आज उन चीजों की चर्चा नहीं करेंगे। मैं अभी शेयर मार्केट की और एग्जिट पोल की कुछ बारीकियों को अभी आपको बताऊंगा। प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने शेयर बाजार में निवेश करने वाले पांच करोड़ परिवारों को विशिष्ट निवेश सलाह क्यों दी, क्या निवेश सलाह देना उनका काम है, ये सब आरोप है जो मैं अभी आपको बता रहा हूं। दोनों साक्षात्कार एक ही मीडिया हाउस को क्यों दिए गए जिसका स्वामित्व एक ही व्यापारिक समूह के पास है, जो शेयर बाजार में हेराफेरी करने के लिए सेबी के जांच के दायरे में है। सेबी ये सारा काम करती है। भाजपा फर्जी एग्जिट पोल कराने वाले और संदिग्ध विदेशी निवेशकों के बीच क्या संबंध है, ये आरोप राहुल गांधी जी के द्वारा लगाया गया और कहा गया कि आप इन चीजों को जांच कराइए ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के द्वारा। ये मुद्दा आप समझ गए, आरोप क्या है। अब मैं आपको चीजें समझाता हूं कि किस तरह से एग्जिट पोल और शेयर मार्केट का क्या संबंध रहा, क्या कनेक्शन रहा और कैसे लोगों ने अपना पैसा डुबो दिया। ठीक है, अब यहां पर समझिए हुआ क्या कि जैसे ही एग्जिट पोल आता है, और एग्जिट पोल कब आता है, आखिरी चरण का जो सातवां चरण था उसका मतदान एक जून को होना था। जैसे ही एक जून को मतदान संपन्न होता है, शाम के वक्त से एग्जिट पोल आना शुरू हो जाता है। एग्जिट पोल जैसे ही आता है, और एग्जिट पोल आने से पहले भी इस तरह का, जिस तरह से प्रधानमंत्री और अमित शाह जी इस बात को लेकर के सलाह दिया, तो लोगों ने जम के खरीदारी की, लोगों ने शेयर मार्केट में जम के पैसे लगाए और विदेशी निवेशकों के पैसे लगे। विदेशी निवेशकों को लगा कि सरकार आ रही है, चार सौ पार तो ये कह ही रहे हैं, तो जाहिर सी बात है एक अस्थायी सरकार आएगी, स्टेबल गवर्नमेंट आएगी, और स्टेबल गवर्नमेंट आएगी तो नीति निर्माण जो है वह बेहतर ढंग से हो पाएगा। जाहिर सी बात है गठबंधन की अगर सरकार रहती है तो नहीं हो पाएगा ये सब चीजें। सरकारें जो है निर्णय उन्मुक्तता से ले पाएगी, तो पैसा लगाना लोगों ने आ, सही समझा, यानी कि भविष्य की ओर देखा और लोगों को लगा, निवेशकों को लगा कि भविष्य में इससे लेकर के लाभ हो सकता है, तो पैसा लगाया गया। तो सबसे पहले तो शेयर मार्केट जो है ऑल टाइम रिकॉर्ड्स पे पहुंच गया, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। जैसे ही एग्जिट पोल आता है, एग्जिट पोल में इतना ज्यादा आंकड़ा दिखा दिया, जैसे मोदी जी आ, कहते थे अपने रैलियों में कि अब की बार 400 पार, तो मीडिया हाउस ने इस बात को लेकर के और एग्जिट पोल करने वाली एजेंसियों ने इस बात को लेकर के बहुत ही ज्यादा संवेदनशीलता दिखाया और 400 पार करके ही भारतीय जनता पार्टी और उनके गठबंधन जो है एनडीए उसको पार पहुंचा ही करके माना। ठीक है, अब इसका प्रभाव जो है मार्केट पर देखने को कैसे मिलता है, देखिए जैसे ही एग्जिट पोल आता है तो होता क्या है, निवेशक को लगा कि अब भविष्य में इससे लाभ होने वाला है, तो वो क्या करने लगे, शेयर खरीदने लगे और खास करके शेयर खरीदा गया पीएसयूज के, ठीक है, जो कि पब्लिक सेक्टर है, गवर्नमेंट जिसको संचालित कर रही है और गवर्नमेंट का जिसमें शेयर ज्यादा है, तो शेयर काफी खरीदा जाने लगा। अब शेयर अगर खरीदा जाने लगा, आप यहां पर इस बात को समझिए कि यहां पर मार्केट में शेयर खरीदा जाने लगा तो क्या होता है, यहां पर डिमांड बढ़ गया। ठीक है, जैसे ही मान लीजिए इस चीज को डिमांड बढ़ता है तो सेंसेक्स जो है वह ऊपर उठना शुरू हो जाता है। और सेंसेक्स कितना ऊपर उठता है तो ऑल टाइम रिकॉर्ड्स ये ब्रेक कर देता है सेंसेक्स। अभी तक का सबसे ज्यादा जो भारतीय बाजार में गया था वह सेंसेक्स ये पार कर जाता है। होता क्या है एग्जैक्ट, अब यहां से एक बात समझ लीजिए, ये तो शेयर एग्जिट पोल आने के बाद की स्थिति रहा। अब समझिए मार्केट दो दिन बंद रहता है, सैटरडे और संडे को मार्केट बंद था। इसके बाद होता क्या है कि 4 जून को रिजल्ट आने का दिन रहता है। 4 जून, पूरी घटनाक्रम को सही से समझिए, 4 जून को रिजल्ट आने का दिन होता है, एग्जिट पोल हो गया, लोग पूरी तरह से पैसा लगा करके मार्केट में तैयार हैं और ये खुदरा निवेशक हैं, खुदरा निवेशक इस बार जम के शेयर मार्केट में इन्होंने इन्वेस्ट किया। 4 जून को आ, मामला, अब हम 4 जून पे पहुंच जाते हैं एग्जिट पोल के बाद। अब मार्केट जो ओपन होता है वह नौ बजकर के पंद्रह मिनट पे होता है और जो काउंटिंग स्टार्ट होती है वोटिंग की वह 8 बजे था। अगर आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के वेबसाइट पर गौर किया होगा और इनके गाइडलाइंस को देखा होगा तो 8 बजे से यहां पर काउंटिंग होना था वोटों की, ठीक है। तो यहां पर समझ लीजिए 8 बजे जो काउंटिंग होता है तो शुरुआती दौर पे डाक के द्वारा जो मत आता है उसकी काउंटिंग की जाती है और ठीक आधे घंटे बाद 30 मिनट के बाद क्या होता है, यह प्रक्रिया है चुनाव आयोग का कि ईवीएम में जो मत पड़े थे इसकी काउंटिंग शुरू होती है। तो जब तक डाक मत जो काउंटिंग किया गया चीजें सही रहा, जैसे ही आधा घंटा के बाद ईवीएम ओपन होता है लगभग 20-22 राउंड का यहां पर गिनती किया जाता है।
एक दो राउंड का जैसे ही गिनती होता है, ये आठ बजे से मामला यहाँ पर काउंटिंग स्टार्ट है, ठीक है। नौ पंद्रह का लोग इंतजार कर रहे हैं, जितने भी इन्वेस्टर हैं, कि नौ पंद्रह होगा और जो है हमें काफी प्रॉफिट हो जाने वाला है मार्केट से, क्योंकि पैसा लगा करके इन्वेस्ट करके तैयार हैं शेयर खरीद करके। अब यहां पर मामला जैसा ही आठ से आगे बढ़ता है, साढ़े आठ, आठ पैंतालीस, मामला खराब होने लगता है, क्योंकि यहां पर जिसके लिए लोगों ने दाव लगाया था बीजेपी को देखते हुए कि यही सरकार में आ रही है, चार सौ सीट की बात की गई थी तो भविष्य अच्छा है, पीएसयू वगैरह पर लगा दो। ये बीजेपी जो है शुरुआत से ही बताया गया कि दो सौ चालीस पर सिमटती नजर आ रही है, ठीक है। और उस तरफ जो है जो इंडिया अलायंस है, इंडिया अलायंस के बारे में कहा गया कि इंडिया अलायंस भी जो है वह तकरीबन वही बात है कि यह जो है दो सौ तीस पैंतीस के आसपास जा सकता है। तो अब एक बात समझिए, पांच सौ तैंतालीस लोकसभा का क्षेत्र है भारत में, दो सौ बहत्तर वो जादुई आंकड़ा है जो कम से कम लाना पड़ेगा, तभी जाकर के सरकार बन सकता है। अब लोगों ने सोचा बीजेपी को तो इतना ही आ ही जाएगा, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में जब सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ था तो बीजेपी अकेले तीन सौ तीन सीट आ गया इसको, समझ रहे हैं मामला। तो लोगों ने सोचा इस बार तो इतना है आ ही जाना चाहिए, यानी कि स्टेबल गवर्नमेंट मिलेगा। तो यहां पर ये चीजें सोच करके लगाया गया था। अब यहां पर समझिए वो हो क्या रहा है, आठ बजे से मामला आगे बढ़ रहा है, साढ़े आठ, आठ पैंतालीस, आठ पचास चल रहा है, और यहां पर एक तरफ दो सौ चालीस, एक तरफ दो सौ तीस चल रहा है। दोनों ही गठबंधन जो है वो डबाडोल की स्थिति में आ रहा है। लग रहा है कि किसी को भी पूर्ण बहुमत अब नहीं मिलेगा, यानी कि यहां पर अलायंस की बात की गई, गठबंधन की सरकार आने वाली है। तो लोगों ने देखा कि भैया गठबंधन की सरकार क्या है, तो देखिए जो निवेशक होते हैं ना, इन्वेस्टर होते हैं, वो एक चीज नहीं समझते अर्थव्यवस्था, वो पॉलिटिक्स पे भी ध्यान रखते हैं, वो मौसम का भी हालचाल जानते रहते हैं कि मौसम मानसून कैसा है उसके हिसाब से इन्वेस्ट कर दो। वो ये भी देखते रहते हैं कि किस कंपनी को कहां पर गवर्नमेंट क्या प्रोजेक्ट दे रही है, उसके हिसाब से भी उसमें वो इन्वेस्ट करते हैं। वह इंटरनेशनल रिलेशन को भी ध्यान रखते हैं कि विश्व राजनीति में क्या उठापटक चल रहा है। वह भी ये भी देखते हैं कि आ, किस सेक्टर में ज्यादा अभी जो है ग्रोथ है, ये सारी चीजें वो समझते हैं। तो यहां पर जो है पॉलिटिक्स उन्होंने समझना शुरू किया और उन्होंने देखा कि भारत में अब जो है गठबंधन की सरकार आने वाली है दस साल के बाद, और गठबंधन की सरकार बहुत मजबूत सरकार तो नहीं होती है, क्योंकि इसमें कई घटक दल होंगे। तो सरकार क्या होगी, पूर्व में नरेंद्र मोदी पिछले दो कार्यकाल दस साल जितने मजबूत प्रधानमंत्री रहे, कोई भी फैसला अपने दम पे ले लिए, अब वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। वो पूछेंगे नीतीश चचा से, वो पूछेंगे चंद्रबाबू नायडू से कि देखिए मैं ये काम करने जा रहा हूं, आपको ठीक तो लग रहा है ना? क्योंकि यदि वो काम से नाराज हो गए, वो निकल गए गवर्नमेंट से, एनडीए छोड़ करके चले गए, तो सरकार गिर जाएगी।
लोगों ने ये सारा चीजें यहां पर सोच लिया। लोगों ने कहा कि भैया अब यहां पर भारत में अस्थायी सरकार नहीं आने वाली है, किसी भी दल को यहां पर पूर्ण बहुमत मिलता हुआ नहीं दिख रहा है, गठबंधन की सरकार होगी, संभव है सरकार तो किसी का ना किसी का होना ही है, लेकिन होगा अब गठबंधन का सरकार। और इस स्थिति में बाजार कमजोर होगा। बाजार क्यों कमजोर होगा? क्योंकि दोनों ही पक्ष देखिए, दोनों ही गठबंधन ने कहा कि हम जो है लोन माफ कर देंगे, हम जो है बिजली बिल माफ कर देंगे, हम जो है पानी का बिल माफ कर देंगे। भैया इतना चीजें जो आप माफ करेंगे तो एक चीज होगा, क्या होगा? एनपीए बढ़ जाएगा, नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ेगा। तो ये एसेट जब बढ़ जाएगा तो बैंकों की स्थिति बहुत खराब हो जाएगी। इसीलिए आपने गौर किया होगा कि जितने भी बैंक हैं उनका शेयर मार्केट में बहुत बुरा हाल हो गया। वे एकदम रेड फ्लैग के साथ चल रहे थे, जितने भी बैंक थे रेड था, कोई ग्रीन था ही नहीं जिस दिन काउंटिंग हो रहा था 4 जून को। तो ये जो है इन्वेस्टर ये इस चीज को समझे और जैसे ही मामला आगे बढ़ता गया, 9 करीब जाते गया, 9 बज गया, नौ, लोग जो है 9:15 का इंतजार यहाँ पर कर रहे हैं और काउंटिंग चल रहा है, काउंटिंग में दिखा रहा है, लोग पहले ही से सोच के बैठे हैं कि मामला खराब हो गया। हमने जो सोच करके भविष्य में लाभ को देख करके और एग्जिट पोल को देख करके इन्वेस्ट किया था वह अब नहीं रह गया। और खास करके जो फॉरेन इन्वेस्टर थे, जो एफडीआई आया था, वे लोग क्या करने लगे, जैसे ही 9:15 में मार्केट ओपन होता है शेयर मार्केट, वे अपना पैसा निकालने लगे। उन्होंने जो शेयर खरीदा था, बाय किया था, वो सेल करने लगे और दनादन शेयर जो है बिकने लग गया, मार्केट जो है गिरने लग गया। और फिर सेंसेक्स जो है अपने, जैसा मैंने कहा, इतिहास बनाया था कुछ ही एक दो दिन पहले, और फिर से एक बार इतिहास बनाता है सेंसेक्स, और इस बार जो है गिरने का इतिहास बनाता है। एक बार स्थिति था कि सेंसेक्स गिर करके या जो है गिर करके इसी दिन काउंटिंग वाले दिन जो है वह 6000 के आसपास पहुंच चुका था। ठीक है, बाद में इसने थोड़ी बहुत रिकवरी की और 4000 के आसपास आकर के रुका हुआ है। हालांकि अब रिकवरी कर रहा है मार्केट, अब रिकवरी कर रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पर बर्बाद हो गए। अब इसमें कमाया किन लोगों ने, तो वे लोग कमाए जो कि इस एग्जिट पोल को देख करके पहले ही पैसा लगा दिए और शुरुआत में ही निकाल के भाग गए। यानी कि क्या उन्हें पहले से पता था कि एग्जिट पोल गलत दिखाया जा रहा है? एक बात समझिए, क्या वे जानबूझ करके मार्केट में एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश की गई थी? बहुत सारे लोग जब ये कहा जा रहा था, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी शेयर को लेकर के बताए, अमित शाह शेयर को लेकर के बोल रहे थे, तो बहुत सारे लोगों ने ये कहा भी कि ये संभव है कि मार्केट में हाइप क्रिएट किया जा रहा है इंडियन शेयर मार्केट में, और ये चीज सच साबित हो गया। तो क्या इन सब का एक मिली जुली भगत की सरकार जो कहते हैं ना, सब मिले हुए थे? ये जो एग्जिट पोल करने वाली एजेंसी है और एग्जिट पोल करने वाले लोग जो है फिर 4 जून को टेलीविजन पे आते हैं और कहते हैं मुझसे गलती हो गई, मेरा एग्जिट पोल सही नहीं हुआ। भैया आपका एग्जिट पोल सही नहीं हुआ, लेकिन इसके चक्कर में आपने जो ये बड़े-बड़े दावे किए, जो बड़े-बड़े आपने आंकड़े दिखा दिए, इसके इर्द गिर्द भी कहीं चीजें नहीं टिकता है। जो एग्जैक्ट आंकड़ा आया, तो एग्जिट आंकड़ा और एग्जैक्ट आंकड़ा इसमें कोई समानता नहीं है और इसके चक्कर में जो खुदरा निवेशक थे उनका बहुत बुरा हाल हो गया। उन लोगों ने जम के यहाँ पर कह सकते हैं घाटा उठाया और इसी चीज को लेकर के अब विवाद किया जा रहा है। क्या जानबूझ करके एग्जिट पोल के आंकड़े को बढ़ा चढ़ा करके दिखाया गया था ताकि कुछ लोग, कुछ व्यापारी लाभ कमा सके और जो खुदरा व्यापारी हैं, खुदरा लोग हैं, हम आप जैसे लोग हैं, उनका नुकसान हो जाए, उनसे पैसा किसी तरह से मार्केट के द्वारा खींच लिया जाए। तो ये एक तरह का कह सकते हैं कि एक साजिश हो सकता है। बहुत सारे लोग इस चीज को लेकर के चर्चा कर रहे हैं और यही बात जो है राहुल गांधी जी के द्वारा कहा गया है। अब यहां पर समझिए, एग्जिट पोल में एनडीए की व्यापक जीत की भविष्यवाणी के बाद 3 जून को रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचने के बाद इंडेक्स में 4 जून को 8.5% तक की गिरावट आई। इससे एक समय तो निवेशकों को 43 लाख करोड़ डूब गए थे, लेकिन आखिर में थोड़ा सुधार के साथ 5% गिरावट पर बाजार बंद हुआ था। इस तरह एक ही सत्र में निवेशकों को 30 लाख करोड़ रुपए डूब गए। इससे ठीक पहले एग्जिट पोल में भाजपा और सहयोगी दलों की जीत का अनुमान लगाया गया था। बाद में जैसे मैंने कहा स्थिति थोड़ा बहुत सुधरा भी। तो अगर देखेंगे तो सेंसेक्स करीब 3000 अंक बढ़कर एक बार फिर पचहत्तर हजार के ऊपर चला गया है। अब थोड़ा-थोड़ा फिर से मार्केट जो है ग्रीन हो रहा है, नहीं तो हर जगह तो रेड ही था। ठीक है, निवेशकों की पूंजी भी इक्कीस दशमलव जीरो पांच लाख करोड़ रुपए बढ़ चुकी है। 4 जून को हुए 30 लाख करोड़ में से 21 लाख करोड़ की भरपाई बाजार अब कर चुका है। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ है। अब आप कमेंट बॉक्स में मुझसे मत पूछ लीजिएगा कि सर सच सच बतला दो आपका कितना नुकसान हुआ है। देखो, दुखती नस पे जो है रग पे हाथ नहीं रखना चाहिए। ठीक है, कुल मिलाकर के अब ये है कि मसला ये बड़ा मुद्दा बन चुका है। ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की मांग की जा रही है, तो कुछ समय के साथ ये देखना होगा कि क्या इस तरह के जो एग्जिट पोल निकालने वाली एजेंसियां हैं, क्या इस पर कार्रवाई की आवश्यकता है, क्योंकि ये एजेंसियां जो है कहीं न कहीं मार्केट को चलाने की जो है क्षमता रखती है। ये मीडिया हाउस, क्या इन पर कार्रवाई करने की आवश्यकता है? और जैसा मैंने कहा पॉलिटिकल लीडर्स, फॉरेन इन्वेस्टर, क्या इनके बीच कोई साठगांठ है? ये तो निश्चित तौर पर जो है अब एक जांच का विषय है, समय बताएगा कि क्या इस पर होता है। लेकिन तब तक आपके लिए sanskriti IAS एक ऑफर लाया है और यहां पर शेयर मार्केट की तरह आपका नुकसान नहीं होने वाला है, बल्कि यहां फायदा होने वाला है। फायदा क्या है? समर ऑफर है, 50 से 75% तक का ऑफ विभिन्न कोर्सेज पर दिया जा रहा है और ये 7 जून तक वैलिड है। ऑनलाइन, लाइव, पेन ड्राइव और डीएलपी कोर्सेज पर ये उपलब्ध रहेगा। ये ऑफर यूपीएससी के ये कोर्स हैं, पीसीएस के विभिन्न कोर्स हैं। कैसे इसको परचेज करें तो sanskriti ias dot com पर विजिट कीजिए या nine triple five one two four one two four पर कॉल करके इस विषय में विस्तृत जानकारी लेकर के आप कोर्स में नामांकन करा सकते हैं। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। आप मुझे ये बताइए कमेंट बॉक्स में कि क्या एग्जिट पोल में जानबूझ करके ये एजेंसियां आंकड़े ज़्यादा दिखाती हैं, क्या राजनीतिक दलों का इनसे साठगांठ होता है, क्या ये 2-3 दिन में बाजार में जो उथल-पुथल देखने को मिला है भारतीय शेयर मार्केट में, इसमें कोई गड़बड़ी हो सकती है, जांच कराई जानी चाहिए। और यदि आपने नुकसान झेला है तो आप मुझे ये मत बताइए कितना नुकसान झेला है, बस हाँ बताइए, अपने तर्क दीजिए कि इससे कैसे जो है अब आगे बढ़ा जाए, शेयर मार्केट का क्या आगे रूप रंग हो सकता है। और किसी और मुद्दे पर आपको लेक्चर चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके आप मुझे जरूर बताइए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे पर आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.